सम्विधान सभा हैड़ी मैं लिए Constitution Assembly सम्विधान सभा सबसे पहले तो जो कुछन निकल के आता है वो सम्विधान होता क्या है What do you mean by Constitution किसको हम बोलते हैं सम्विधान ठीक और एक शर्ब आता है सम्विधान वाद Constitution और Constitutionism कहते हैं Constitution तो है यहाँ पर Constitutionism नहीं है सम्विधान तो है सम्विधान वाद नहीं है जब सम्विधान किसी देश में लागू हो वहाँ की सारी गरस्ता है राजनीती गरस्ता है सम्विधान का अदूप चलती है कि तुम बोलते हैं यहां पर सम्विधान बाद भी है जरू नहीं कि सम्विधान हो वाँ सम्विधान बाद भी हू ठिक Constitution कुछ ऐसे आमूल यह हम कहें foundational यह हम कहें कि बुनियादी नियम और सम्मूय आधाबू दस्तावेज है लिक लीजे आप कुछ points Constitution किसी भी देश का एक आधार भू दस्तावेज है Constitution is a fundamental document of any country ठीक जिसके आधार पे वहाँ साशन तन्त के स्थापन होती है Constitution किसी भी देश का एक आधार भू दस्तावेज मनाता है ठीक किसी भी देश की राजनिती गवस्ता का बुनियादी साचा धाचा तै करता है समिधान जिसके तहत वहाँ की जनता शाशित होती है Constitution किसी भी देश का आधार भू दस्तावेज है जिसके आधार पे वहाँ शाशन तन्त की स्थापन होती है मैं दो definition लेख लिखवा दिया आपको आधार भू दस्तावेज और आधार भू दस्तावेज के लावाँ समिधान एक दीख काली दस्तावेज होता है एक long term document होता है किसी भी देश का constitution एक long term document होता है एक दीख काली दस्तावेज होता है दीख काली दस्तावेज होता है जिसके तहट वहाँ की शाशन वरस्ता वहाँ का governance system स्थापित होता है या उसको design कियाता है ठीक इससे अप्शाशन स्तावेज क्या आता है हम देखते है कि विधाई का पाली का न्याय पाली का एक्जुटिव जूडिश्वी लेक्जुटिव इनकी स्तावाँ किसे तात होगी सम्विधान कितात होगी इसलिए मैं का कि आधारबूत दस्तावेज का आधारबूत बनेंगे यहां से मारी है तो दि कोई कहे कि सम्विधान आधारबूत दस्तावेज है समझ जाई आप कि साशन तंत के इस्थापना के लिए हम भोल रहे हैं आधारबूत fundamental ठीक और दीख काली मतलब एक लंबी परमपा से विक्षि आधारबूत दस्तावेज का आधारबूत दस्तावाद सम्विधान लियाएंगे ऐसा नहीं होगा सम्विधान क्या है एक दीख कालिक डॉकुमेंट है ठीक और जब पर इस सम्विधान के देशे बनता है उसके अधारब यदि वरस्तमा लागू होती है तो हम उसको सम्विधान यहाँ पे है सम्विधान भी है सम्विधान भी है अब किसी देश सम्विधान जो होता है उसका ग्याना नाता वहाँ के इतियास से होता है ठीक कोई कोई आप पढ़ेंगे तो आप यह जा सकते हैं कि वहाँ का इतियास किस प्रकार का रहा होगा ठीक यह बात मि ने इसलिए बोली कि यदि आप American Constitution को देखें और भारती सम्मिधान को देखें तो यह पाहिनेगा है कि दोनों सम्मिधान में वहां के इतिहास का एक बड़ा प्रहाव है जिसे अमेरिकी सम्मिधान किसे सम्मिधान है एक revolutionary constitution है एक क्रांती का ही सम्मिधान है उसके उत्पत्ती उसा जन्न एक क्रांती के परणाम सरुफ हुई ठीक इसलिए उसके कुछ प्राध्राप देखेंगे तो revolutionary इतिहास को दिखाने के लिए महत पूर है भही यदि आप Indian constitution हो देखते हैं तो बहात ही सम्मिधान एक evolutionary constitution है एक ऐस सम्मिधान है जिसकी उत्पत्ती हुई है जिसका जन्न हुआ है कमे कूपस है अमेरिके सम्मिधान जो है कांति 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 कांत एक सहर्च अमने करीब सम्मिदान होता क्या है सम्मिदान किस तरह से दीख काली दिस्टावी कलाता है why we are calling it long term document क्योंकि इसमें जो vision होता है वो long term होता है ठीक है ना और इसलिए लंबे सम्में तर प्राश्टन करता है सम्मिदान अब हम आते हैं कि भात में सम्मिदान जो है इसमें आधारबूत तो है बुनियादी तो है लेकि क्या क्या बाते हैं इसके लेए पर इंडिन कॉंस्टों हम देखेंगे तुम धंग से लिखते हैं इस तो बात अथात इंडिया पार्ट वन में इसको सम्झानी कुश्ट करेंगे कि भात है क्या पर अच्छा अच्छा को वर्षय रहा पीज़े कुशना पहले जब केंद आज में तनाव हुए कुछ तो भात अथा इंडियराज्यों का संग है इस बात को लेकर डिबेट हो गई थी अभी निउस प्रेपस में आया राउल गांदी स्टेटमेंट कहे दिया तो इसको बाद ये विवाद में आ गया था पूरा ठीक तो इसको पढ़ेंगे अब यहाँ हलागी प्री के क्लास है तो ज़्यादा फोकस में करूँगा निस पे लेकिन मैं अबको हवाला करें लाओ कि इस तरह के einz deficiency मुद्धि değildi दे आज च चाचा में रहें तो पाार्ट वन में भात है क्या इसको बतलाया गया है ठीक यहां समयाईगनी किसी नहीं राज का जन्म कैसे होगा भात में, किसी राज्यों का नाम परवतित करना हो, तो क्या होगा, यह सब पार्ट वन में है, मैंने का अधाबूत दस्तावेचता, अधाबूत इस रूप में अधाबूत, पार्ट टू में जम जाएंगे तो इसमें भात के लोग की नागिता की बात की गई पार्ट टू में जाएंगे तो यहाँ जो लोग रहते हैं, जो नागित हैं, और जो नहीं भी नागित हैं, उनके क्या अधिकार होंगी, इस बात की चर्चा की गई है पार्ट टू में, और हमारे सम्मेदान में एक अलग से, अधिकारों को भी अलग रूप दिया गया है, मौहें मौलिक अधिकार, अधिकारों में बिस्ष्ट अधिकार, ऐसे अधिकार जो शाषन भी चाहे, तो उनसे आपको दूर निकस्ती है, बार्टमार में चर्चा में आटिकल 25 बहुत है, ठीक, आटिकल 25 चर्चा में चला है, हिजाब के मामले को लेकि, त्यार कर दिये, इसी दौर्ण में आपको अभी कुछ दिन पहले असेंशल दिलिए स्पेक्टिस एक वीडियो बनाके बहाता, ओरियो, आपके गुरुप में ERP क्या होता है, ERP के बात चल दिये, आज कर दिन पढ़ा हुआ तो वहां पर ERP का डिबेट हाई कोट में हुआ है, पहाँ पढ़ कि आज के चचा में चला है कि हिजाब क्या मौरी गदकार कें तक आएगा क्या कोट इसको चेक करेगा, और कोट इसको चेक करने का जो अधार कोट का वह है, अशेंशल रिलियस पैक्टिस, अथा तो वह अनिवाद धार्मिक परमपा है, जिनके बिना धर्म का महत्र कम होता ह तो उनकी अनिमती है, बाकी की नहीं है, हिजाब के पहनने से क्या इस्लाम धर्म की परमपा हैं उन्हें ठेस पहुंचेगी कि वह ही रहेंगी, ये कोट अप चेक कर देगा, ये मेरा कैनात भी याधार हो गया, इसी प्रकार से BPSP दिये गए हैं, मौलिक कर्तब दिये गए ह इसके आगे आप जाएंगे तो कालपालिका दी गई है, राश्पती की नितत्में भात में कालपालिका है, तो ये तमाम जो वरस्ताएं हैं, ये संविधान में दी गई हैं, और ये जो वरस्ताएं इन्ही के था कानू बनते हैं, जो भी कानून है, वो संविधान सा पाज़ जो सम्विधान के तहत नहीं है तो हमार सम्विधान उसको रद्द करने की अनुवती भी देता है कहते हैं ये अनकॉंस्टूशनल है ठिक, जैसे कोई कानून बताईए आप चर्चा में रहाओ जो अभी आली में बापस लिया गया हो फार्म बिल तो खेद अलग परही कैसे लिये गए लेकिन एक कानून जैसा बनाता जो NJSE बनाता National Judicial Department Commission कोड में का कि न्यायपालिका की न्युक्ति में सहका का दखल इंडिपेंडन्स और Judiciary के अगेंस ने उन्होंने रद्द कर दिया तो सम्विधान ना सिर्फ हमको अधिकार देता है हमारे को कानून बनाने कानून देता है यदि कोई कानून ऐसा बन जाए जो विदी सम्मत नहीं है जो सम्विधान के मताविक नहीं तो उसको उद्द करने के अनुमती भी उसको दत करने के लिए भी प्राधान सम्धान में है सम्धान में परवतन आवशक होते है कोई सम्धान यदि दीख का लिद इस्तावेज है तो उसके लंबे समय के long term document बने लिए आवशक है उसके परवतन की गुंजाश्मन चाहिए समय के साथ आई बद्लावों को उसमें जोड़ा जा सके और जो बद्लाव ऐसे हैं जो अप्रासंगी जो ऐसी चीज़ है जो अब देलेवेंट रगी हैं यह देलेएं उनको निकाना जा सके इसके लिए हमारे constitution में इसका ही प्राधान है ठीक है कुल जमा भात ही सम्मिदान जो है यह तमाम इन खूबियों को लिए हुगए है यह तो एक शौर्ट चर्चा है अपर में स्मोर्च चर्चा करेंगे सम्मिदानवाद वगड़ा वी तो कोई प्रिम सम सीर्य आ रहे हैं अब आते हैं सम्मिदान सभा को लेके यहां से आपका टॉपिक आज का स्टाट होता है सम्मिदान सभा भात के जो सम्मिदान सभा वनी वह वनी 1946 में है और पहली बैटक होई थी 9 दिसम्बर 1946 पहली बैटक ठीक 9 दिसम्बर 1994 को इसकी पहली बैटक होई थी अब जी पहली बैटक होई थी इससे पहले आपको समयना पड़ेगा कि सम्मिदान सभा के चुनाव जो हुए थी इलेक्शन उनमें क्या क्या खूबियां थी बैसिकली कैबिन मिशन आया सैकिंड वर्ड वा के दौआ और उसके सुझाप के अधाप पे बहात की सम्मिदान सभा बनाई गई सम्मिदान सभा बनाई गई सम्मिदान सभा का चुनाव जो हुआ था इसमें या रखना है कि इसमें तीन विशिष्टाएं थी पहरा इसके भी मेंबर्स आये थे वो अब पत्य चूप से चुन के आये थे इन डाइट लेक्शन हुआ था जनता ने ये जो आपको डाइट कलर देखा ये तीन सी स्टेट से और जो लाइट कलर देखा है ये इंडिन प्रविंस थे बिटिश प्रविंस थे उस जमाने के जिए तो यह जो आपको डाक कले देख रहे हैं यह उस जमाने में बिडिश प्रोविंस हुआ करते थे इन में विधान समाय हुआ करते थे और इन विधान समाव में जनता के द्वा चुने गए सरस आये थे और इन विधान समाव ने सम्विधान समा के मेंबर्स को चुना था तो यह दो कोई करता है कि सम्विधान समाव के लिए चुनाव हुआ था हुआ था लगि चुनाव डायट नहीं हुआ था इन डायट इलेक्षन था जनता के दिवा चुने गए विधान सभा के सदस और विधान सभा के सदस तो नह था सम्विधान सभा के सदस ठीक तो पहली बात तो यह है कि जो state provincial assemblies थी वहाँ से in that elect हो के आये थे सम्विधान सभा के members बासर में आगई जो प्रांतिय सभाएं थी वहाँ से सम्विधान सभा के members चुन के आये थे इसलिए हम करते हैं कि सम्विधान सभा के चुना पत्र चुनी हुआ था यह मैं इसलिए बात बोलूँगा कि अब थोड़ी दे बाद में यह आलोप रहाँ हुआ कि सम्विधान सभा वास्त्रिक भाद के लोग के चुनी सभा नहीं थी फिर में जश्रिपाइट करूँगा कि क्योंक आ गया और इसका काउंटर किया है लेकिन इस बात को मैंने पहली कह दिया कि सम्विधान समा कैसे थी इन डाइट इलेक्टेट थी जनता के दवा चुनी नहीं थी ये प्रान्ति विधान समा चुन के आये थे इतने थे दूसर सम्विधान समा में जो डाइक कर दिखाया वो थे आपके उजमाने के दियासते और जो दियासते थी जरवाड़े थे यहां से जो मेंबर चुन के आये थे उनका चुनाव नहीं हुआ था वो नॉमिनिटेट थे मनोनीत थे तो कहने मतलब एक सम्विधान समा में दो तो है कि मेंबर्स थे निर्वाचित और मनोनीत इलेक्टेड और नॉमिनिट बोथ ठीक के लिए रियासतों में चुनावी नहीं हुए थे दूसरी जो बात थी सम्विधान समा को लेके वो ये कि सम्विधान सवा के लिए जो बिधान सवा के लिए आपको पता हुँए कि यहाँ पर पथक मद्दाता पद्दती सैपट एलेक्टिट सिस्टम जो 1929 में भातना आए गया था उसके तहित तान्तों के विधान सवा में चुनाव हुआ था आसा है 1909 में आया था यह माले मेंटेट रफॉर्मस और गांधी ने कहा था कि भात के बिवाजन के बीज 1909 के अधिरियम में बो दिया गए थे यह स्टेट्मन बहुत बहुत है कभी आपको स्टेट्मन देखा है यह कमें चचा कीजिए बताईए पता ही नहीं है तो क्या है कुछ भी चचक कर देंगे कि कुछ बो दिया था 1909 में वो फिर फर मन गया 1947 में ऐसे ऐसे ब्वाजन हो गया टीचर भी कहा बहुत बढ़िया तुम कहा थे वर समय वो बोया गया तुम ही खा था ठीक लेगा आपको दाँचे वो 1909 में पहली बब हात में पतक निवाचा पद का संबन्द यह है कि जो व्रिधान समय थी उन का चुणाव उसी स्टम पे हुआ था यह दूसर पॉइंट है जिसका अधापर में आरोक नाँगाँ हूँ अभी कि सम्वीदान सभा में सभी लोग को शामिल नहीं किया गया सम्वीदान सभा सभी लोग त सभा नहीं थी तीसर से विधान सभा की सीमा ये थी कि जो election भी हुआ था उच जमाने में मैं बात करना हूँ विधान समाओं का विधान समाओं को चुनाव जो हुए थे उन चुनावों में सीमित मतदकाय लिम्टेट बोर्टिंग राइट्स का प्रावधान था आच के समान साल भौमिक सभी जो अठाय वर्ष से दिखें वो बोर्ट डालने चले आती हैं ये उस समय नहीं था उस समय लिम्टेट बोर्टिंग राइट्स का प्रावधान था केवल दो ही आ रहा है पर बोर्ट डालने का दिखान था सुख्षा और संपत्ति या तो आप सुख्षित हैं तो आपको दिखार था और ने तो संपत्ति है तो कुल जमा मैंने तीन पॉइंट समय लिम्टेट बोले पहला मैंने का कि समय लिम्टेट बनी जो इसके मेंबर चुन के आए इसका एक गठन हुआ यह कैब इन प्रिशन के आदार पर हुआ मैंने का कि इसमें अपत्यच इलेक्षन को यूज किया गया था पत्यच इलेक्षन होई नहीं था जनता ने चुना था विधान समाओं को ट्रांती सभाओं को प्रांती सभाओं के मेंबर चुनके बेएते संवीधान सभा के लिए दूसर जो विदान सभाओं को चुना भी हुए थे उन में भी सीमित मतदगाः था और सैपिट इलेटिस सिटम को लाये गया था इस तShare से हम देखें तो सम्विधान सभा सई रूप में पूरे भात की तरफ चुनी नेगी थी इसलिए या आदोप लाना बहुत आसान था कि सम्विधान कुछ पढ़े लेके लोग के दौआ बना कर लोग पर थोप दिया गया या आदोप लाना असान था और आपको लगाओ कि क्या ये बात सम्विधान सभा के मेंबर्स को पता नहीं थी क्या और क्या ऐसा सम्विधान जो कुछ लोग के दौआ बनाया जाए जिसमें इतनी जिसमें लोग की घूमी का जो है वो बहुत कम हो माल लीजिए तो क्या वो लोग को सुविकाद होगा क्या वो सम्विधान प्रासन के घ्याए पाएगा तो सम्विधान सभा के मेंबर्स के सामने बरिच नोती ये थी कि इन सीमाओ के बाबजूत एक ऐसे सम्विधान के निर्मान करना जिसों सम्विधान सुविकाद करें ये तो कोई कहता है कि बहुती सम्विधान सभा के समस्विधान सभा के समस्विधान चुनती क्या थी तो उनके द्राच चुनती ये थी कि जो सम्विधान के दवा बना जा रहा था वो सम्विधान सुविकाद हो टिक सम्विदान बनाब बड़ी बात नहीं है उस सम्विधान को लोग माने है यहां एक बड़ी बात थी और यह कब मानेंगे जग सम्विधान सबी लोग की आकांशाओं इच्छाओं और उनकी जो जलूते हैं उनको पूरा करता हो हर एक व्यक्ति को अपना आइना दिखता हूँ हर एक व्यक्ति उस सम्विदान में अपने भविश को अपने आकांशाओं को जो चाहता है हो सब दिखाई देती हैं ये गब बनेगा जब भले ही संविदान सभा के ममबर्स पत्तर चुनके नहीं आए लेकर उनका देश्टिकौण व्याप होनाँ चाहिए तो भले ही कोई यह करता है गि संविदान सभा पत्तर चुनके नहीं आई थी संविदान सभा में यह limitationth थी कि वही इसमे separate system था कि इसमे लिंप उड़ेया इस था लेकिन सम्विदान सभागे सदस्थों ने इस या हमारे उस समय के निताओं ने इस होशारी से काम किया इस समझदारी से काम किया कि सम्विदान सभी लोग की आशाओं को पूरा करता हुआ निम्यत किया गया और आज भी वो दस्थावेज चासंगिक है और भादि सम्विदान एक जीवित दस्थावेज है जीवित मतलब इसके जो प्रावधान है या आज ही में आवशत्ताओं को पूरा करने की छंता इसके अंदर है इनमें समय किसाब बदला आप लाने की छंता है यह तो सब छोटी मोटी बाते हो गई अब आते हैं अपन सम्विदान सभा के यह मैंने समझा दिये है कि दो ते के स्टेट से लेकिन टेक्निकली आप देखेंगे तो सम्विदान सभा के मेंबर्स तीन जगे से आए थी एक आ प्रोविंस भी हुआ करते थे CCP प्रोविंस सम्विदान सभा के मेंबर्स तीन जगे से आए थे आम तो पर लोग जिनको कम समझे बोल देते है कि बिडिस पान से आए थे और रियासुत्र से आए थे वो तो ठीक है लेकिन उस जमाने में एक और एक आई थी एक और युनिट जहां से आए थे वो ती CCP चीफ कमिश्नर प्रोविंस चीफ कमिश्नर प्रोविंस आज के UT के समान चीफ कमिश्नर प्रोविंस से भी मेंबर्स चुनके आए थे से भी मेंबर्स चुनके आए थे थिक सेरी में में चुन गाए थे तो धंग से आप देखिएगा कंपोशन क्या है इन्डारेट इलेक्शन है तो आन्ती विधान समझ चुन के आए इनको कैवि मिशन के सुझापरे रिकमेंट पे इसका गठन हुआ और मेंबर्स तीन जर्ण से आए दोसो बानुवे मेंबर्स आए प्रोविंसे लेक्शलेस से असेब्ली से इलेक्ट होके आए इलेक्ट होके आए घहान से word एक एक वरड़ पकड़ना आए को कि एक्जाम में आपके ये वर्ड से ही कुशन धंग से दिजाइन होते है तो आपक प्रिंसली स्टेट्स से और चार्च उनके आयते CCP प्रावर्स से और CCP क्योंकि मैं आपको जो दिखा रहा हूं यह गौर्वर्मन्ट अफ इंडिया का डॉकुमेंट ही है तो आम तो पर इसमें CCP प्रावर्स मिलता है बाकी जगे लोग सता ही तो पर दो तरह से बोल देते हैं य जो संक्या थी यह थी 339 लेगा उंको पता है हम जो मोरेशी पढ़ते हैं तो उंको पता है कि यहीं से लीक के दौरा पागिस्तान की मांग को लेके आंदुनन और तीव कर दिया गया और फाइनली भाथ के बट्वारे का एक नया फॉर्मुला आया तीन जून योजना जिसको बोलते हैं थर्ड जून 1947 को मांट पूरे प्लान आया लेकिन यह मां समय ना कि इस बीच कुछ हुआ नहीं समिदान सभा ने काफी कुछ काम कर लिया था क्योंकि हम बात कर रहे हैं 9 December 1946 कियो और सीधे मा आ गया 1947 टीन जून को तो आप कहेंगे बीच में समय ना क्या कर रही थी तो बीच में समय ना कार कर रही थी लेकिन तीन जून के बाद मैं इसलिप नहीं चाहरा हूँ कि तीन जून के बाद वो इलाके जो पाक्सतान चले गए बटवारे के बाद उन यह तक उसे जो members आते थे वो अब सम्विदान सभा भाथ की से कम कर दिये गए है और अब जो ultimate figure लास्ट figure था final वो था 299 वो अलाके जो Pakistan को मिले पाकिस्तान कौन से लाक मिले पूविव पाकिस्तान पश्च्विव पाकिस्तान वो लागे पाकिस्तान चलेगा उनके जाने से members की संख्या भी बदल गए 299 ठीक के लिए हो गया यहां तो को दिखत तो नहीं है अब यह मैंने कहा कि British plant उसे member आये रियासतों से आये और CCB province से आये तो British plant उसे member आये थे उनकी तीन category होती थी तीन category थी एक सामान सीटों से जो आये थी एक मुसलमानों के लिए जो आच्छे सीटे थी नहीं वहां से जो आये थे और एक वो सीट जो सिखों के लिए थी तो तीन तैसे members के लाये गया था British province से जो member आये थे वो तीन दूप में थे सामान जन्रेल सीट्स फिर मुसलम काइंडेट्स के लिए जो जो सीट्स थी सैपनल से थी और सिखों के लिए थी तो तीन committee से total members को लाया गया था ठीक के लिए हो गया अब सम्विदान सभागी जो पहली बैटक हुई वो ही 9 December 1946 ठीक 1946 इस पहली बैटक के आज था यह दच टैंपर चेर्मन चुने गया सचनान सिना आज भी प्रमपरा प्रोट्रम स्पीकर के रूप में हमारिया है सव्विदान सभाग के मैं तो टैंपरी चेर्मन था लेकिन बरतमान देपन देखें प्रते एक लोग सभाग आप्टर इच लोग सभाग एलेक्शन लोग सभाग का एक अस्थाई चेर्मस स्पीकर बनता है उसको बोलते है प्रोट्रम स्पीकर बिर्हान सभाब में यह होता है प्रोट्रम स्पीकर और प्रोट्रम स्पीकर और प्रोट्रम स्पीकर बहुत लोग के लिए नहीं हमने इंटर्व्यू लिए मौक में पूचा प् या बहुत बुनियागी चीज़ है बट पड़ते है मैं आटमी इसको जार फोकस नहीं करता है उसको राश्च्पत दिलवाता है और फिल प्रोटन स्पी काम जियोता है कि नई लोग सबा में सभी लोग को शबत दिलवाना और यह शबत ऐसा नहीं सामोई कूप से वन वर वन होती है ठिक और नई लोकस्वाम जो जीत के आते हैं मेंबर्स वो अपने छित के ही पोफसाक आधी पहन के आते हैं और कोशिश करते हैं कि यदि वो वहां के यदि भाष्षा सम्मिधान के अंदर मानने हैं तो उसमेही शपत लें कोई तेलगी रायके साय आय तो तेलगी शपत लेगा कोई Malayalie रायके साय तो Malayalam भाष्चा में अचरुपत लेगा ठिक संस्क्रत में लेते हैं इंग्लिष में लेते हैं अपने एम और वन लेते हैं तो प्रोटोंस पीकर जो होता है जैसे अभी इपामनी स्पीकर लोग सवाज हो है ओम प्रकार बेला जी है चुनाव हुआ जीत क्या है वो आकर बैटे स्पीकर पर अब जो प्रोटन स्पीकर है वो नीचे आके जिस्वी पार्टी से है वहाँ जाके जहाँ उसका स्थान है वहाँ जाके बैट जाएगा ठीक अब अगला कुशन है कि प्रोटन स्पीकर को चुनने का अधार क्या है किसको बनाते हैं प्रोटन स्पीकर तो इसमें अधार है वरिष्टा अब वरिष्टा आयू नहीं कि हमने एक वाइ इंटर्म पूछा तो बच्चा बोला किसा आयू होती है मैं कि आयू मतलब सब सब को आने जो होंगे विद्ध होंगे उठा के लिए आएगे मैंने मालो पहली बाई जीत के आया है वो 80 वर्ष के आयू है हारागी बहुत मुश्किल है किसी बस के आयू हो सकी राजनीती में जीत के भी आजाए लेकि पुछ उच्छता है राजनीती है और जीत के आ जाए हैं फिर क्या वोश्प दिलवाएंगे बहुत हाँ सब भी दिलवाएंगे नहीं ऐसा नहीं है वरिष्टा का मतलब है अनुभव मतलब आप कितनी बार मेंबर बन के आएं जितनी जादा आप मेंबर्शिप जीत के आएं लोगसभा के अंदर उतना आपके अनुभव को यहां काउंट के आएगा तो यह वरिष्टा का मतलब हो गया संसद के सदस बनने का अनुभव और उस अनुभव को यहां पर योगता वरिष्था माना क्या है बासम में आ गई यह बहुत छोटी चीज़ है लेकिन पता हो चीएं तो यहां पर सचिदान संना जी ने इसी प्रिकास से टैंपरी चेर्में का पदलिया टैंपरी चेर्में का पदलिया उसके बाद सचिदान संना अनुभव पड़ी ठीक और जोब्यूंग का गुर्विल मैसेज था वो ने पढ़ा बहुत साई देशों से गुर्विल मैसे आया था ठीक यह सब्दा अब आपको यह पूछ सकता है कोई कि सचिदान संना को त्यों चुना किया मैंने आपको हिंट दे दी कि आप चुनने का अधाता अनुभव सचिदान संना को यह आप हिस्टी पढ़ेंगे मोन हिस्टी में तो आप पाएंगे कि इनका बिटिश काल में सदन के कामकाच का अनुभव था अब मैं हिंट दे रहा हूँ जान बूचार कुछ बूरंग बनी सब्धान सभाके यहां तक बात समय मागे राजन पसाथ जो है इस थाई अद्दच चुन लिये गए सम्धान सभाके यहां तक बात समय मागे राजन पसाथ बन गए इस थाई अद्दच अब जो सम्धान सभाके इसका काम शुरू हुआ सेशन शुरू हुआ और सबसे पहले तेरा दिसम्बर नाइटीन फुरिश्क्स को पंडि जवाय ने उद्देश पस्ता पस्तुत किया नौ दिसम्बर को पहली बैट हुई और तेरा दिसम्बर को पंडि जी ने उद्देश पस्ता पस्तुत किया उद्धेश मतलब इस समिदान समां को उद्धेश क्या है जह से उन्हें कहा This constitutional assembly declares its firm and stoneman resolve to proclaim India as an independent sovereign republic and to draw up for her future governance a constitution ॐ फिर उन्हें कहा कि बात में कों कों से ला पिया होगा कि क्या हो गए इस तरह से एक इक जो है उद्देश पस्ताव पूरा पढ़ा गया ये टोटा उद्देश पस्ताव मैंने मार्क कर दिया है इसको देख लीजेगा ये आठ पॉइंट है पूरे पढ़ना चीह आपको उद्देश पस्ताव पढ़ने साब काफी चीह किले होंगी कि कि किस तरह का ये उद्देश पस्ताव था उद्देश पस्ताव पे चैचा हुई बहस हुई और चैचा बहस होते होते नया साल लग गया 22 जनवरी 1947 को उद्देश पस्ताव को सदन के द्व वारा सुकार कर लिया गया बिना किसी विरोथ के अपना लिया गया कि ये उद्देश है अब इस उद्देश को ले कि अपन सम्धान निर्मान का कारा शुरू करेंगे ठीक किले हो गया हना उद्देश पस्ताव आया कब था तेया दिसंबर पास कब हुआ बाई जाए ठीक तो अपन एक करन चीओ को देख रहे है 1946 से एलेक्शन हुए बिनान सभा के उस एलेक्शन से आपकी कैपन मेशन के रिक्कमेंडेशन बनके आई सम्धान सभा नौ दिसंबर को पहली बैटा कुई तेया दिसंबर को आपका आ गया उद्देश पस्ताव 22 जनवरी को उद्देश पस्ताव पास ठीक अब इस उद्देश पस्ताव था इसके साथ ही निर्मानकार भी अपना आगे बने लगा लेकिं बीच में रिका कि तीन जून को बट् कोशना होई तो अब स्विदान निर्मान को रोखना पड़ा कोई कि भाई आप पर सुको में रहनता रखते हैं तो सिह होगा कि बट्वारे के इलाके जाएंगे उनके लिए प्राभधार करें पड़ेंगे तो कुछ समय रोका गया इसको और स्विदान सभा के सेशन होते थ ऐसी संसर सम्विदान सभा के सत्त हुआ करते थे ठीक अब इम देखें कौन सत्त में क्या पास हुआ लेकि आपको आएड़े होँचिए लेकिं मीनवाइल 14 अगस्त 90 पटचंग को सम्विदान सभा की वापर से बैठा कोई और अर रात्री को भात को आजाद घुश कर दिया गया और सम्विदान सभा को अर रात्री कोई independent इंडिया की legislative assembly भी बना दिया गया इंप्र इंपरेंट पॉइंट है इसी समय से यह आजाद भात की विधाई या विदान सभा के दूप में सम्विदान सभा को ये काम भी सौब दिया गया मैं दोला काम करना आपको, जब तो सम्विधान नहीं बन जाता, तब तक जो आवश्यर विधान है, वो भी आप बनाएंगे, और सम्विधान भी आप करेंगे, मैं सम्विधान तरह नहीं आप करेंगे, दोला काम करेंगे, सम्विधान भी मान मुल काम है, ऐसा नहीं को काम न गड़ी या किस समय से पपत हुई तो समय है यह ठीक यह असा कॉश्चन है कि आप 90% रोग से पूछो गए तो उंको किलिए नहीं है तीन-टीन चाचा आप पौलिटीक पड़ ली है फिक कैसे कि पौलिटीक कोशों बَंते नहीं तो बनते रस लिए पड़ने तही का गलता है रट्टा माला लश्मिकांत पटकर बैठ़के आप ठीक जो रंकी घुङ भूख मी नहीं है रंकी बुगा पढ़ेंगे तो अप पढ़ी है डीडी बस हूँ ठीक स्वाख रश्वा आपको वाल्टी में लगया कि हाँ चीज़ें कहा लिकी गई है उनके इंटरप्रेशन आज ही निकल के आते है या फिर NCRT ठीक क्लिर ये जो आद मैं बोल रहा हूं जो आप एक्साम देंगे आइनवा जीसरे में जायेंगे आपको लगया कि books के अलावा भी आपको एडिशन शीट चाही होंगे तब आपको लगया कि हमको एडिशन शीट भूग खां तब ये जो books मैं बोलना हूं ठीक बेसिकली ठीक है, सीसी दे दी है, सिंपल, सिंपल लेंग भी पॉलिटी कर दी है, लेकिन सिंपल करने से समझ में आ जा वो अलग बात है, तो पकड़के लिए आपको चीफ प्राउची है कि यह से बदलाफ किये तो को हो रहा हूँ, ठीक इसके बार उन्हीं समझाया कि संभिधन साथ दो री भूमका में थी, एक मूल संभिधन इर्मान काम और दूसरा बिधाई काम तो cardiovascular assembly legislative के रुप में ही काम करे थी और constitutional assembly के रुप में ही काम करे अब 2 चर्चा में शब्द आते हैं एक आता है आपका चर्चा में बहुत ज़्यदा हम आते है आपके राजेन पसाथ जी और एक आते हैं जीवी मावलंकर जीवी मावलंकर है यह जीवी मावलंका सम्विधान सम्वा जब सम्विधान निर्माल काल करती थी तो उस सम्वा उसके हैड होते थे राजेन पसाद जी और राजेन पसाद जी ब्याहा से आते थे सिक्षत थे यह मैं असली बोलाओं कि एक बार UPSC में कुछ पूछा गया कि इनमें से कौन का सम्वा जासे था हा से सिक्षा से सम्वा आजेन पसाद बाबु का ठीक आपको यह पताओं जीए गांधी से किस मुव्मेंट जुड़े ही है राजेन पसाद बाबु किस आंदोलन दुरान गां इस राचा में आते हैं वह सूप में आते हैं कि जब सम्विदान सभा पिधान सभा के रुब में काम करती थी दिन प्रति दिन के कानून निमान अधी के लिए उस समय सदन के प्रभु गुण जाते थे जीवी मवलंकर जी और राजेन पसाद बाबु जी नीचा आके बढ़ काम चलाओ सरकार बनाई गई थी जब तक कि सम्दान नी बन जाए को सम्दान बन जाएगा तब उसका अधाप चुनाव होंगे पिधनिसा का चुन के आएगी तब तक लिए सरकार क्योंकि बिटिस्ट चले गए तो राक्यूम ना बने उस समय एक इंटिम गवर्मन बनाए थिक इस इंटिम गवर्मन का फॉर्मेशन किया गया 2 सितंबर 1946 को इंटिम गवर्मन का और मरदा बात यह कि इस इंटिम गवर्मन में यह दे कोई पूछे कि कहां कहां से मेंबर्स आय थे तो यह दखना इस इंटिम गवर्मन में बिटिश मेंबर भी थे और भाती मेंबर भी थे यह मत किया देना कि पूछे इंटिम गवर्मन में भाती मेंबर थे यह शब्द गल्थ है इन्टेम गोवर्मेंट में वाइसा और कमांच जीफ बियके और अगने मेम्बर्स और इन्हाम उस्चिली को कौंगे अधी से लिए गये थे ठिक थो इन्टेम गोवर्मेंट देख लिएते हैं वाइसाय गवर्णन अफ इंडिया बिटेन से थे कमार्ण इंचीफ बिटेन से थे और इस इंटर्म गवर्णमेंट में पंडिर जवाय नहिदू को वाइस प्रसेडेंट अफ दी एक्जिटू कॉंसिल दिया गया था होता अप्रिल इंचीफ दाइट कुशना आजा है कि इंगो कौन सा पत्था वाइस प्रसेडेंट उद्धा एक्जिटू कॉंसिल कारकारी परिशद के उप राश्पती होम परियस बले अपटिल के पास था एकचर फूद आपस था और आप सोचो कि राश्पती पसाद मंती भी थे इंट्रिम गवर्वर्मेंट में और यदि विद्धाई विद्धान कारे करना है तो मंती अद्धिस्ता कैसे कर लेगा तो राश्पती अब भू फिर नीचे आगे बैठती थे जब संविद्धान सभा लेगे स्टेटी अस्विद्धान काम करती थी उस समय जीव मावलंकर उसके प्रमुख थे यह समय में आगे ठीक इसके लाग किसके पास कोई साम बनता लेता ही आपको पढ़ना चाहिए यह प्रिलम्स के पॉइंट वसे इंपोनेंट है ठीक प्रिलम्स के पॉइंट वसे महत्मा अत्पूर है कि कौन को क्या दिया गया था ठीक अब अब हम आते हैं थोड़ा आगे बढ़ते हैं चियों को लेखे कि 29 अगस्ट 1947 जस 14 अगस्ट के बाद यह वो दिन है जब सम्विदान सभा की सबसे महत्मूर कमेटी बनाई गई नाम तास का ड्राफ्टिंग कमेटी और इसके चेर्मेन थे टटब बीराम बेटकर इंका मूल काम था पालूप कमेटी बोलते हैं तो ड्राफ्ट करना कॉंस्टिशन आफ इंडिया को बहात के समिधान का ड्राफ्टिंग का कमेन को цвет कमीटी का समपन्य हुआ डिबेट डिस्कोर्स आधी होकर। और चभ्यविस नॉबंबर को इसको अडाप्ट कर लिया गया attempt कर लिया deployed थेक दो त्रिंचीन है आपको पता होुँँदे कि वो ही है कि adopt कप किया गया signature कप किया गया signature किया गया 28 जनवरी 24 जनवरी 1950 हस्ताच्चर दिवस ठीक obviously कुछ members कम हो गए आप देखिए कि 284 लोग के इस हस्ताच्चर है इस पे MBPST पूस हता है कि हस्ताच्चर मूल समिधान पे कितने लोग के है factual question है PSC के लिए पूछना कोई बड़ी बात नहीं है 284 obviously अपकाई लोग इसमे option गुबाने के लिए बहुत बड़ा सीधा question जो है वो यह कि जतने members थे समिधान साथ को ते लिख दो तो भाई इस बीच कुछ members का दिहान तो हो गया तो संक्या घट गई समिधान में मान कोई एक दिंगा काम तो था ही एक लंबी पक्या रही तो इसलिए 284 संक्या रही finally sign किया गया उस दिन बारिश भी हो रही थी यह माना गया कि यह शुर्फ संक्यत है समिधान साथ के सिग्रेचा जओ हुए जओ समिधान सभागों के members वाल ही 26 में को force में आ गया लागू में आ गया ठिक लागू में आने के साथ ही उसी दिन से जो समिधान सभात सिग्रेचा काम ते सौब्त हो गया परन्टी जो समिधान सभाग बिधाई का थी उसको भाट की और स्थाई संसद में convert कर दिया गया बासमाई और स्थाई संसद में 14 अगस्ट से बन गई थी लेगिडरे सेम्वली विधान परिश्द थिक सब्सक्राइब विधान सवा बन गई थी 14 अगस्ट 94 को और ये उस रूप में चली 26 जनवर में परिचास तर परिचास को जैसी समिनान फोस में आ गया लागू हो गया यहां से इस असेम्वली को convert कर दिया गया अब प्रोविंशनल पार्लेमेंट अफ इंडिया में और स्थाई संसद ये जब तक के लिए जब तक कि इन चुनाव के बाद नई संसद के दरों सदन के मेंबर चुनके नही अब हम देखते हैं सेशन कौन कौन से हुए है एक सरसरी निगा देख लिए जी पहला सेशन शुदू होता है 9 दिसमबर 1946 को और 3 दिसमबर तो चलता है यदि को पूछे कि इस पहले सेशन में क्या-क्या हुआ तो हमको अच्छे से पता है कि पहले सेशन में सबसे पहला काम तो यह हुआ कि एक temporary chairman चुने गए उसके बाद एक permanent chairman चुने गए और हमने यह देखा कि इस पहले सेशन में उद्देश पस्ताव लातिया गया पंडीजी के द्वारा second session आया नए साल में वो जो उद्देश पस्ताव था यह second session पास हुआ MPPSC या UPSC पिलिम्स में सीधा बोल देगा कि पहले session में उद्देश पस्ताव लाके पास कर दिया गया क्या यह खतन सकते है गल्थ है तो यह खतन असकते है T session हुआ था April से मई 1947 April से मई 1947 थिक चौतर session हुआ था 14 से 31 जुलाई थिक 5th session में भात आजाद हुआ तो अगर पतावाँ चिए कि 5th session जो चल दा था उस समय भात आजाद हुआ 5th session पांच्वा से 14 से 5th session थिक इसके लवा 6th session 27 January 1948 7th session 8th session इस session देखने है लेकिन last session बहुत important है last session इसलिए important है कि आपको यह परहुंचिए कि जो last session है वो है 14 से 26 November हो सत्ता है तारीक गुमा के वो कर दे 14 से 26 जन्वरी थिक चौदा से 26 जन्वरी है हमां के लिए तो चौदा से 26 नौबर हमां यह रहां तो सिगनेचर जब किये गए वो किस session का भाग था ता है यह रहां यह रहां तो सिगनेचर जब किये गए क्योंकि session committee हो गए थे ठीक अब यह session तो हुए इसके लेकिन सम्विदान सभा काम कैसे करती थे सम्विदान सभा काम ऐसे करती थे कि पूरे सम्विदान के निर्मान का जो कार था वो कमेटियों को बाढ़ दिया गया जैसे कमेटियों the rule of procedure steering committee finance staff committee house committee all of business committee arrow committee on national flag committee on the function of constitutional assembly state committee advisory committee on fundamental rights minority stribers इस पह कमेटियों आपको काम बाढ़ा गया यह आपको याद करना इसमें अब मैं कुछ नहीं करता हुए ठीक लेकिन committee की reports पे सरन में होती थी discussion debate और बहस करके इसको pass करते थे यह आपको जनब बहुत आवश्यक है क्योंकि इससे आप यह समच पाएंगे कि सम्मिदान निर्मान जो किया गया उसमें इस बात का सदेव ध्यान रखा गया कि इसका मिर्मान ऐसा किया जाए जो समावेशी inclusive-ness को लेकिया है कई यह आरूप मरा गया है कि सम्मिदान कुछ पढ़े के लोगों के दौब बना के एक अनपढ़ बड़ी जनसंक्या पर थोब दिया गया ठिक सम्मिदान के हर पहलू पर पढ़ाप चचा करी गई और कुछ चचाएं जो बहुत महत्पूर भी हैं जो आपको पता हुंची है मैं एक दो पढ़ देता हूँ ताकि आप समझ पाएं कि क्या हमाई सम्मिदान नि 1948 की बात है डाप्रर अंबेकर इस बात का जाब देते हैं कि सम्मिदान में ऐसी बहुत कम सामगरिये मूल है ये सब कही न कहीं से उठाया गया है बौरों किया गया है ये बात आजणने पर ज़रूह पहल करें कि करी बाता हमाई क्या है ये दूस्षे देशों सम्मिदान से तो सुनिए वो क्या कहते हैं? वो कहते है मैं पूशना चाहूँ का क्या विष्व के इतियास में Shift में वन्ने वाले की समविधान में कोई नई बात कहीं जा सकती है वो कहते हैं 1946 में, 1947 में हम खड़ हुए है cmh 1948 में हम कड़ हुए है Second World War खात्म हो गया है समविदान कोई नई बात नहीं है दुनिया करuses मनमन चुका है तो क्या इस समविदान के समविदान में कोई नई बात हो सकती है अमादे अलावा किस देश में भी आलों कहा झाहने है سैक्दोन साल बीट गय है जब पतं लेकित संविधान का पाधूपत यहा किया घया था करी सांन भीट गये हैं जो पैसव ने लिखा गया अन्यक देशों ने इसका अनुक्ण करके अपने संविधान को लेकित रूप में कनवड कर लिया संविधान का विशेचेत क्वावणा चाहिए इस पश्ण का समानम बहुत पहले हो चुका है सम्विधान का मूला अधा क्या हो चाहिए इससे साइध उन्या परचित है सभी सम्विधान के उमुख प्रावधानों में एक समानता दिखाई देती है ठीक है इतना समय बीच जाने पर जो सम्विधा बनाया गया है उसमें यद कि यह भी कोई नभी बात कही आकती है तो वह यह है कि इसमें तुटियों को दूर करने और देश की जरूतिक अनुख बनाने के आवश्चत हेर फेर किये गए है यह बात बहुत जरूरी है ना कि यह कह देने सा कि हमने मौली का अमेरिका से लिए यह आपकी संविधान के पती कम जो समझ को दिखाता है मौलिक अधिकारों का जो प्रावदा, जो concept है, वो हमने अमेरिका से लिया है, मौलिक अधिकार अमेरिकार अमेरिकार से नहीं लिया है, हमारे मौलिक अधिकार हमारे खुद के हैं, हमारे लोग के अश्तरा का अंदूप है, क्योंकि अमेरिका के मौलिक अधिकार में तुमने क तो मुझे भी मिलना चाहिए, ठीक, राइट टू बियर नामसा अंगे लिए ख़व आएगी, अगया अत्यार लेके घूमते वो पकड़े गई, ठीक, धाये पे खाना खा रहे थे, ऐसी कब आती है, परड़े दे निश्पर पस्वा है, अब वहाँ क्लेम करें आप T.I.E. से क वो अमेरिका की संभिधान ने मौली कर्दिकार लिया गया है वहाँ से, दो ती लपड़ो लाएगा कौन, ऐसा ही गो लिया कि इसको थोधन से समझाओ, बहाँ की संभिधान, एक आए घंटे समझादो उसको, लिख लेगा बहाँ समझाता हूँ अपना, बोलेगा, लिख ल हमने कोई-कोई ने का कि कुछ नया क्या हम करेंगे, और नया करने अश्रत है क्यों है, जब हमारी वरत्मान मोजूदा वरस्ताओं से हमारा काम चाशता है, हाँ यदि बदला वित हमने वह भी किये, वह किये भाद की जवरत के बतावें को, ठीक, तो यह बहुचर स्टिक्म कुण था? एक और नोने आरोप को बस्पस किया, एक मेंबर ने कहा कि आपने क्या किया है, 1935 के भाद सरकार अधिनियम कुता दिया है, कौपी कर दिया है, तो वह कहते हैं कि सम्विदान के पादूप मतलब ड्राफ्टिंग में, इंडियन गवर्नेंस एक नाइंटी एटी अधिकांश पादानों को ज्यों का तो शामिल कर लिया गया है, मैं उसके बादे में कोई छमाय आशना नहीं करता, मैं माफी नहीं मांगता, किसी से उधार लिने में कोई शर्म की बात नहीं है, इसमें कोई चोली नहीं है, सम्विदान के मूल उचारों के बादे में किसी क कोई patent अधिकार नहीं है ठीक बासर में आई के लिए और यह कोई कहे कि बात ही सम्मिदान है गुदार के लिए सम्मिदान तो अमबेट करके इस कथन को आप इस्तेमाल करके ये बात सावित करते हैं कि ये जो बात कहीं गई आयोप जो राए गया वो कहां तक सही है कहां तक उचित है कहां तक उचित नहीं है बासर में आ गई अच्छे से कोई दिक्कत तो नहीं है ठीक है एक चीज़ आ रहना कि सबसे शम्मिदान का जो पालू बन गया उसका विचार हुआ सबसे बाद में पस्तावना को स्विकार किया गया अब आपन आते है कि जब सम्मिदान सुरिकत हो गया उस समय डाटर शेयर पसाद का पच्चिस अबिस नॉबंबर नाइटियो निका भाषण ये भाषण बहुत जरूरी है इस भाषण की आज ही वड़ी प्रासन निता है अब मैं गोलता है अच्छी बुक ये अच्छी बुक जिनमें स्टेटमेंट, कोट, भाषण आपको पता हो तो आप जिस्टिमेंट कप हो गया ये ये वे लोग जिने सम्मिदान को अमल में लाने का काम सौपा जाए खड़ाब निकले तो निश्यत रूप में सम्मिदान भी खापसित होगा ठीक उनने का हमारी जनी या समाप्त नहीं होती है, अभी तो हमने सम्मिदान बना के देशों सोपा है, अब इसका किर्यानवन करना हमारी उससे बड़ी जम्मिदारी है, आगे बोलते हैं, दूसरी और सम्मिदान चाहे जितना विखराब हो, यदि वे लोग जिने सम्मिदान को अमरे लाने काम सोपा जाए, अधिक योग हमें व्यक्ति चाहिएं ताकि यह सम्विदानों कुछ तोटी भी है तो वो अपनी योगता से उस तोटी को दूर कर देंगे उस एलर को दूर कर देंगे वाद रे ओन इंटलिएंस ठीक महसम आगी केलियर है आगे पडते हैं सम्विदान पर अमल केवल सम्विदान के सुरूख पर निर्बन नी करता है राज के अंगों का संचालन लोओ पर उंके द्वार अपनी आकांशाओ तथा अपनी राजिति की पूर्तिक लिए बनाए जाने मनी राजिति दनों पर निर्बन नी करता है निर्बन करता है उन्हें का कि हमने तो बना दिये का अपाली का बिदाई का नापाली का लेकिन इंका अमल इंका किर्यानवन लोगों पर और राजिति दलों पर निर्बन करता है ठीक कौन के सत्ता है कि बात के लोगों और राजिति दलों का वड़ा कैसा हुआ जातियों त परस्पर बिरोधी बिचार रखने वाले राजी दिल बन जाएंगे ठीक क्या भारतवसी देश को अपने पंद से उपर रखके और पंद को देश से उपर रखके देखेंगे मैं नहीं जानता बाबा बोलने है कि हमने तो बना दिया लेकिन अब आपके उपर ये जिम्मिदार है कि आप इसको अपने न्यूटल तरीके से इंप्लीमेंट करके और सभी के लिए लेके चलिए ठीक आगर बोलते हैं एदी राजनी दल अपने पंद को देश को उपर रखेंगे तो हमारी सुतंता एक बार फिक हते हो पर जाएगी मतल्द दल इदी कहेंगे धर्म उपर है दल नीचे है संविधान को न मानते हुए पंद को माने जो आज अपने होता है क्यों सुनते है कि पॉलिटिकल पार्टी दल अपने पंद को उपर रखेंगे अपनी सुतंता एवा फिक हते हैं पर जाएगी संभवत हमेशा के लिए खतम हो जाएंगे हम सभी को इस घटना का दर निश्य साथ प्रति कहां करना चाहिए हमें अपनी आजादी की खून के आखे करते दर अच्छा करने का सुनकर करना चाहिए तो यह राहिम बागू का अच्छा statement है इसी प्रकासे हों के कुछ और भी statement थे जो मैं आपको share कर दूँ आ गोपर उपर लेकिन आपको यह बस इतने points आज आपके इस first discussion में मैंने शामिल किये थे members कौन से committee को थे वो आप मैं list दे दूँआ तो पढ़ लीजेगा एक चीज़ा और जो last में थी दाफ्टिंग committee members कौने वो आपको थाऊं चीए अपको ठीक दाफ्टिंग committee members कौन से एक मिट्टी ऐसा था सम्विदान सवा में जो सम्विदान सवा का सदस्य नहीं था लेकिन उसने सम्विदान सवा की बहस आदी में काफी भाग लिया बियन दाओ आ गया के बियन दाओ जाने माने नियाइवित थे आ गया के बियन दाओ कहा पर पहुँचे क्या पद उन्हों ने लिया ICJ ICJ में पहुचे इंटरकोर जस्टिस में वहा भी वो शामिल हुए है ठीक कोल जमा आपका सम्विदान बन के लागू हो गया अब बात थी इस सम्विदान के आधार पे संसत का गठन और भाद के पहले आम चुनाव चुनाव आयुक जो पहले थे सुकुमास से अब उनके सान में बड़ी जम्मिदाई थी कि सम्विदान सभा के तहते जो सदन है जो विदान सभा हैं उनके लिए चुनाव करवाना और वो भी भाद का आजात भाद का पहला चुनाव जिसको शुरुआत से ही सार भहुम ही डिकलर कर दिया गया कि यह यूनिवर्सल है इसमें सब लोग वो डालेंगे आडल्ट वेस्कार का अधार पर चुनाव का बोड डालने का अधार सबको दे दियागा कहीं लोग ने आ लैंगे का अधा पर जेंडर के आधा पर भी बोड़िग डालने को अधार डे ऐ, राच्यों में ज्टो रेनगे ये ड्याज जहुआ पर भी बोड़िग आडे ञाट से आजात बात में सबी लोग को बोड़िग आडी दिया लिया थे और मैं अशा करता हूँ कि आपने उसको नहीं पढ़ाओगा, ठीक, मैं हमेशा पॉरिटी वाशा करता हूँ, क्योंकि पॉरिटी वाशा करने से क्या है कि फिर मैं बताने के लिए आगे बढ़ जाओगा, और मैं करता हूँ आपको आता है पढ़ाओगा, आपने आपको कहीं जानसर प्रहा था, ठीक, थौत्वा प्रहा था, अब याद नहीं आदा है, महमोदी कम हो गई है, ठीक, कान क्या है, वो सब्सक्राइब को उमी को चड़ता है, तो महमोदी कम हो याथी है, ठीक है, कोई दिक्रत नहीं है, वो आटिक नों दौाश ये कद्वन ही काम पढ़ना चीए कि के से चुनाव करवाईए, आपका अनवा अनचीव को अभी चुनाव चल दें पांच हजो, एक चीज हो महत्मूर थी कि, यह जो चुनाव प्रक्राइब शुरू हुए थी, 1951 शुरू ही बावन ही कम्प्रीट हुई, एक आप PSC चुनाव चुनाव आगया था, पह चैन में चुनाव हुए थे, सबसे पहले फेस में, लोगों ने डायेट इरेक्ष्मन डाले, और डायेट इरेक्ष्मन में दो होती है, एक लोकसवा का, एक होता विधान सवा का, पहले चैन में लोकसवा विधान सवा के चुनाव हुए, क्योंकि अब लोकसवा विधान सव पास दली गई और पता कि संसर्द में हमारे दोस रहनें राश्च्रण सभा राश्च्रण सभा इंडाइट होता है तो vot next face में आपका राश्च्रण का चुनाव हुआ ठीक? और उनको पता है कि यह जो होते हैं लोक्सभा, राश्च्रण सभा, बिदान सभा इन से चुनके आत है राश्पती उप्राश्पती है वो थो अंतर है वो हम अलग देखेंगे specific लेकिं election of president or vice president फिक complete हुगा इस प्रकार तीन चर्णों में पूरी चुनापद्धिती complete हुई और भाथ की पतम भाथ का भाथ के आजार भाथ की पहली जो पूरी शाष्ण की वरस्ता थी वो बन किया ही इधर डाटराइजन पसाथ को जो की सम्मिदान सवा के chairman थे उन्हें आजार भाथ का पहला president चुना गया और जीव मावलंकर को पतम भाथ सवा का speaker चुन लिया गया क्योंकि वो speaker की boom काम थे उस समय भी जब लाइगे assembly group में सम्मिदान सवा काम करती थी तो यह पूरी वरस्ता उन्निस सो जो बावन में complete होई अब हम देखते हैं जो questions आए हुए इस टॉप किसे हैं एक question अधिकार कोश्चन तो इसी प्रेकास से हैं यह बात में कब complete हुआ सम्मिधान यूव पीश्यस में दर दस दो दो में आया हुआ है ठीक इसके अलावा कव एड़प्ट की आ गया एड़प्ट निती थी कि आए पीश्यस भी यही पूछता है certain question fix है ठीक इसके अलावा last meeting काईट डेट क्या थी last meeting की काईट डेट तो यह पूछी गई है जब जन्विशन बिसकोष को क्यों चुना गया इसके पीछे एक इस्ट्री में कहानी पढ़ती है अब वो पता होगा कि उन्युटीस में रावी ने दिखना दे पहली बार भात में सुराज को अपनाया गया था तिरंदा ले आया गया लावी ने दिखना दे है और इसी लिए फिद आगे आके उन्नी सो पचास में 26 अमने सो शुरुआत करें थीक इंडियन कॉंस्ट्रों अडप्र बाई इंडियन कॉंस्ट्रों असेंबली बिटिश परल्यमेंट ऐसे तो अब बारा में थोड़ा एक कुश्शन अच्छा था कि भारती सम्विना सभाज जो है इसमें बई संक्यावी लोग की मर्द ली गई और सबसे मैं पूंद काम किया इंडियन कमेटी में है दूसरा लिखा कि मायनोर्टी कमेटी किस्ट्रों एंडियन पासीज को भी यहां पर एक्पेंटेशन दिया गया तीशर लिखा गया कि इसका चुनाव जो हुआता यह यूनिवर्सल वेस्क मद्दान का रापर हुआता मैंने काता नहीं ठीक तो तो गल्त है बाकी सारे स्टेटमेंट्स हैं इसी प्रकार से आरेश में कुशन आया है अठाया मैं और वहाँ पर भी फिर एक ही बात कि इन में से कौन सा खतन सत्थ है तो पहले में का गया कि ब्यसक मद्दान नहीं हुआता तो बिल्कु सही बात है सारभव में इक नहीं था ठी में से देख लीचेएगा थिक आईस द्रबाद द्रबाद दो में member कहां चुने गए कॉंसें सेंबली के थिक तो इसमें elected by a leg assembly of various province बिधान, सभा, राज्यो की थी वहाँ चुन किया है ठीक है यूपीस्टेस पर फिर्वरी कोशन पूछा गया how are the members of conservatively elected assembly के पहले chairman कोहते चाती पर पीस्टेस पूछा गया clear? जो तेरा में IES में फिर कोशन आया कि कैसे चुने गए members एक ही question बावा गवाँ-गवाँ के पूछ रहे है सम्मिलान सभा में ये ऐसा मामला है जो अधिकांस लोगों को clear नहीं है मैंने आपको स्पस कर दिया है और drill में कि CCP क्या होता है British province क्या थे पिंस्टेस क्या थे सब चीए यह यूपी फिर से पूछा गया एक question ही आरे इसमें आया है इसमें मिलाने को आया है कि किसको कौन कौन सी खूबियां तो easily मिला लीजीगा committee साब को याद करने पड़ेंगी उसमें जाबा मेरा रोल नहीं है दो याद दस यूपी फिर सब में अच्छा question है बहाती सम्विदान के संदर में निमने कत्रों उचार करिए कौन से कत्रों सकते है तो लिखाए कि उद्ध्र पस्ताब नह्यू लेके आया थे जिसले सम्विदान निमान में काफी प्रहाव डाला और वेस डाला उद्ध्र पस्ताब में दाय गया थे किस उद्ध्र के लिया है तो ओवेसर उद्ध्र का राभी काम करेंगे दूसरा लिखा कि प्रेंबर फुल्फिल वेस इंपोर्ण अब्जेक्टिव एम्स ठीक है ना तीसा बोला है कि पीपल फिंडिया की क्या क्या इनने बोला है फिर्स्स दे आउफ कॉंशने को किस ने चेयर किया मतब उसकी बैठा कदी ठीक उत्ता अगन PCS में तो यह इसी तरह कॉश्चन है तो टिपिकल वन ने मैंने दिखा दिया आपको लगबग सारे कॉश्चन ही आपके इस टॉपिक से हो गया है ठीक है इस तरह से यहां पुछा गया चेयर्मेन कौन थे क्या थे तो यह मैंने लिस्ट अभी नोट शेयर कर दूँआ तो आपको पीड़ेप भी मिल जाएगी यह टॉपिक आपक खता हूं लगबग एक कॉश्चन आने की संभावना इसमें से एक्जाम में होती है और मैंने पूरा डी पे सोकावादी है ना धन्यवाद